Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves। तो चलिए आज की क्लास में हम सी लैंग्वेज जो हमारी चल रही थी उसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे एरे के बारे में। तो एरे होता क्या है कंप्लीट रूप से हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं एरे के बारे में। जैसे सी लैंग्वेज में हमने बहुत सारी चीज़ें अभी पढ़ ली हैं। जैसे शुरू में अगर बात करें तो हमने वेरिएबल के बारे में पढ़ा था। तो वेरिएबल होते क्या हैं? वेरिएबल एक प्रकार के आइडेंटिफायर्स होते हैं। आइडेंटिफायर्स का मतलब होता है जो किसी चीज़ को आइडेंटिफाई करे। आइडेंटिफायर्स के अंतर्गत हमने देखे थे कीवर्ड्स देखे थे, कीवर्ड्स के बाद हमने वेरिएबल देखे, उसके बाद हमने कांस्टेंट देखे। तो तीन चीज़ें हमारी यहाँ पे ऑलरेडी कवर की जा चुकी है। उसके पहले भी बहुत सारे जो हमारे टॉपिक यहाँ पे कवर किए जा चुके हैं, तो उनको भी जाकर आप देख सकते हैं। इसके बाद हमारा जो एरे है, एरे होता क्या है? एरे एक जो है इंडेक्सिंग फॉर्म में यहाँ पे होता है, या तो वो वर्टिकल फॉर्म में हो सकता है या तो हॉरिजॉन्टल फॉर्म में हो सकता है, यानी कि रो के रूप में हो सकता है या तो कॉलम के रूप में हो सकता है। तो उसी के बारे में हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं। चलिए।
Unacademy लेकर आया है आपके लिए बहुत ही आकर्षक और Free Plan MPPSC और व्यापम संबंधित। यदि आप MPPSC और व्यापम संबंधित एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Free Plan आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। पाँच सौ ज़्यादा फ्री Live classes यहाँ पे और एवरी वीक दी, ये दी जा रही है। डाउट क्लियरिंग सेशन भी इसमें सम्मिलित है। वीकली Free Mock Tests यहाँ पे चल रहे हैं, फ्री Live Quiz यहाँ पे चल रही है, बीस से ज़्यादा क्वेश्चन कवर कराया जाता है हर सब्जेक्ट को मिला करके, ठीक है। और यहाँ पे टी ट्वेंटी फ्री सीरीज यहाँ पे चल रही है, बीस मिनट में बीस क्वेश्चन होते हैं, आपको इनका आंसर देने होते हैं। और ये आठ बजे चलती है सीरीज डेली, आठ बजे शाम को आठ बजे और साढ़े आठ बजे इसका पेपर एनालिसिस कराया जाता है टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। इसके लिए आपको करना क्या है, इस फायदे को उठाने के लिए Unacademy ऐप डाउनलोड कीजिए और यहाँ पे MPPSC से संबंधित ये गोल यूज़ कीजिए MPPSC और व्यापम में, और SARKAR10 प्रोमो कोड यूज़ कीजिए, SARKAR10 याद रहे, SARKAR10 प्रोमो कोड यूज़ करने के बाद ही आप फ्री जो, जो Free Plan है उसको अनलॉक कर पाएंगे। तो SARKAR10 प्रोमो कोड जरूर यूज़ कीजिए, इसके बाद आप इस Free Plan को एक्टिवेट कर पाएंगे। और यदि आप ऑलराउंड प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप Unacademy के प्लस बैचेस ले सकते हैं। यहाँ पे यदि आप प्रीलिम्स, प्रीलिम्स आपका लक्ष्य है अभी क्लियर करने का, तो आप चार जून से यहाँ पे जो बैच शुरू हो रहा है उसमें एनरोल हो सकते हैं। अभी ज्वाइन कीजिए अल्टीमेट सिक्सटी डेज क्रैश कोर्स को, क्योंकि यहाँ पे दिन का टाइम पे यानी ड्यूरिंग द डे यहाँ पे रिवाइज कराई जा रही थ्योरी और प्रैक्टिस कराया जा रहा है एमसीक्यू इवनिंग, इवनिंग वाली शिफ्ट में। बीस से ज़्यादा मॉक टेस्ट ऑलरेडी यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं। इसके अलावा यदि आप रिवीजन करना चाहते हैं अपनी गति से तो अभी ज्वाइन कीजिए रिकॉर्डेड कंप्लीट revision बैच को। कंप्लीट प्रीलिम्स revision यहाँ पे दो सौ सत्तर से ज़्यादा क्लासेस दी जा चुकी है प्रीलिम्स के अंतर्गत, और clear your doubts in every live two hours daily classes में।
इसके अंतर्गत आप यदि रिवीजन कर रहे हैं ऑलरेडी तो यहाँ पे संकल्प MPPSC प्रीलिम्स 2020 का एक बैच चल रहा है, एनरोल कीजिए। इसमें Live doubt clearing सेशन यहाँ पे चल रहे हैं और अपनी तैयारी और मजबूत कीजिए। वीकली 12 सेशन यहाँ पे कराए जा रहे हैं सब्जेक्ट सब्जेक्ट वाइज। क्या आप MPPSC की तैयारी शुरू से करना चाहते हैं, एकदम शुरू से, तो अभी ज्वाइन कीजिए। 10 मंथ का फाउंडेशन बैच, प्रीलिम्स कोर्स यहाँ पे कंप्लीट कराया जाएगा मार्च तक और यहाँ पे आपको मौका मिलेगा टॉप एजुकेटर से लर्न करने का, ठीक है। जो मेगा बैच का स्टार्टिंग सून है, यहाँ पे 5 जनवरी से ये शुरू होने वाला है। और यदि आपका 2019 का प्रीलिम्स निकल गया है तो आप स्वप्न पूर्ति बैच को ले सकते हैं और अपने सपने को साकार करें Unacademy स्वप्न पूर्ति कोर्स के साथ। कंप्लीट कराया जाएगा यहाँ पे 35 दिनों में आंसर राइटिंग प्रैक्टिस का सेशन और हिंदी माध्यम के लिए ये बहुत ही विशेष है। ये टॉप एजुकेटर्स यहाँ पे दिए गए हैं, आप इन इनके सानिध्य में आप पढ़ सकते हैं। ये टॉप एजुकेटर्स यहाँ पे दिए गए हैं, आप इनसे पढ़ेंगे। और यहाँ पे आपको करना क्या होगा, प्लस कोर्स लेने के लिए Unacademy का ऐप डाउनलोड करना होगा और MPPSC व्यापम संबंधित गोल चूज करके प्लस कोर्सेज में जाना है आपको। प्लस कोर्सेज के बाद यहाँ पे गेट सब्सक्रिप्शन में जाइए। इस वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन के प्लान्स वगैरह दिखने लगेंगे और या आप यहाँ पे अपने अनुसार प्लान चूज कर सकते हैं। और याद रखिए SARKAR10 प्रोमो कोड आप यूज़ कीजिए यहाँ पे, इससे आपको 10% का डिस्काउंट मिल सकता है। Download Unacademy app now to crack MPPSC and Vyapam exam. Let's crack it.
Array एक प्रकार का सेम डेटा टाइप के वेरिएबल का कलेक्शन होता है। जैसे वेरिएबल अगर लेते हैं तो वेरिएबल हम क्या लेते हैं, जैसे वेरिएबल लेते हैं int a comma b comma c, इस प्रकार से लेते हैं। तो क्या होता है, ये हम इंटीजर टाइप के तीन वेरिएबल लिए, जिसके अंतर्गत हम ए में एक अलग वैल्यू रखेंगे, बी में एक अलग वैल्यू रखेंगे और सी में अलग वैल्यू। मान लीजिए आपको तीन वैल्यू लेना है तो तीन वेरिएबल अपने लिए इंटीजर के फॉर्म में, परंतु आपको कितनी लेना, सौ वैल्यू लेना है। तो सौ वैल्यू के लिए आप क्या लोगे, ए बी सी जेड तक जाएगा। कुछ उनमें से भी कुछ कीवर्ड्स है जो हम ले नहीं सकते, जो पहले से डिफाइन होते हैं। उसके अलावा हम A one B one C one ऐसे लेंगे तो हमको याद करने में काफ़ी कठिनाई होगी। उस कठिनाई को, उस कठिनाई से बचने के लिए ही हम यहाँ पे किसका प्रयोग करते हैं, एरे का। तो एरे को हम क्या कर देते हैं, जैसे हम ए और ए के अंदर हम ले लेते हैं, जैसे हम ले लेते हैं टेन, तो ए के अंदर ऐसे टेन लिए तो ए जो है अपने आप में कितनी वैल्यू रखने वाला है, दस वैल्यू रखने वाला है। तो दस वैल्यू कैसे रखेगा, इंडेक्सिंग फॉर्म में A zero, A one, A two, इस प्रकार से वहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो एक प्रकार का डेटा टाइप ही होता है जो कि सेम डेटा टाइप लगता है। सेम डेटा टाइप का मतलब या तो हमने देखिए यहाँ से इंट करके ए ली है और ए के अंदर हमने टेन वैल्यू ली है, यानी कि वो सेम डेटा टाइप, यानी कि जो ए है वो इंटीजर टाइप के टेन वैल्यू को यहाँ पे क्या करेगा, टेन नंबर्स को यहाँ पे इनपुट करेगा, मतलब स्टोर करेगा। तो वही बात यहाँ बोली जा रही है कि सेम डेटा टाइप के वेरिएबल का कलेक्शन होता है क्या, एरे। और जैसे हम देख सकते हैं एरे का जो डेटा टाइप होता है वो कोई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है तो मतलब या तो वो इंट हो सकता है, या तो वो स्ट्रिंग हो सकता है, या तो वो क्या हो सकता है, केयर हो सकता है, फ्लोट हो सकता है, डबल हो सकता है। एरे के जो वेरिएबल होते हैं वो अपने पास वाले जो मेमोरी लोकेशन पर स्टोर होते हैं और एरे का जो इनिशियलाइजेशन होता है वो कहाँ से होता है, जीरो से। जैसे कि मैंने बताया अगर ए की वैल्यू हमने पाँच ली है, ठीक है, तो ए कहाँ से शुरू होगा, ए जीरो से शुरू होगा। इस प्रकार से यहाँ पे जो होता है ये इनिशियलाइजेशन, यानी कि उसको वैल्यू जो प्रदान की जाती है वो जीरो से स्टार्ट होती है। जैसे हमने पाँच वैल्यू ली है तो पाँच वैल्यू ली है तो कहाँ से शुरू होगी, जीरो से। देखिए जीरो से शुरू होगी और कहाँ तक जाएगी, ये जाएगी ए zero one two three four तक जाएगी। यानी कि टोटल कितनी वैल्यू यहाँ पे देखिए पाँच ली हमने, तो कहाँ से शुरू होगी वो जीरो से। इंडेक्सिंग वैल्यू इनको बोला जाता है। और एरे का जो एलिमेंट होता है वो पहला एलिमेंट होता है, उसका मेमोरी एड्रेस सबसे कम होता है। तो चलिए यहाँ पे हम देखने वाले हैं जैसे एरे का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, तो ये आपसे पूछा जाए तो देखिए अगर किसी स्टूडेंट के नाम को स्टोर करना है तो उनके जो है उनके लिए अलग अलग वेरिएबल लेना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए पाँच स्टूडेंट के नाम को स्टोर करना है, पाँच वेरिएबल लेना पड़ेगा। उसके अलावा हम यहाँ पे अगर एरे ले लेते हैं तो एरे एरे एग्जाम्पल के तौर पे हम क्या ले लेते हैं, केयर, केयर मतलब कैरेक्टर करके स्टूडेंट वन करके S T D, S T D जो है एस टी डी वन के करके हमने जो एक वेरिएबल लिए यानी कि एरे लिए जो कि केयर टाइप का है, और उसमें हमने रख दिए कितने, देखिए यहाँ पे एक रख दिए स्टोर करके यहाँ पे जो एक वैल्यू रख दिए जो कि देखिए केयर है यानी कि डबल कोट में आएगी। फिर दूसरा लिए तो दूसरे में हमने देखिए एक और रख दिए, और तीसरा लिए तो हमने तीसरे में एक और रख दिए। तो तीन स्टूडेंट के लिए हमने तीन वेरिएबल लिए। देखिए अगर दस स्टूडेंट रहते तो दस वेरिएबल लेना पड़ता, तो इससे काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है किसके फॉर्म में, वेरिएबल के फॉर्म में। पर हम इसी काम को आसान बनाने के लिए देखिए इन सभी को हम क्या करते हैं, एक एरे का वेरिएबल ले लेते हैं, एरे क्रिएट कर देते हैं। देखिए आपने केयर करके एक एरे लिए हैं, ये देखिए, और उसमें इक्वल करके करली ब्रैकेट के अंदर देखिए तीन स्टूडेंट के नाम रख दिए, डबल कॉमा लगा लगा, जैसे राकेश है, उदय है, राज है। तो हम जब बुलाएंगे ए डबल आर करके, मतलब A double R zero, A double R zero करके बुलाएंगे तो कौन आएगा, राकेश, और ए डबल आर वन करके बुलाएंगे तो उदय, और ए डबल आर टू करके बुलाएंगे तो राज। तो इस प्रकार हम एक ही वेरिएबल के अंतर्गत बहुत सारे जो है एलिमेंट को स्टोर कर सकते हैं, किसके फॉर्म में, एरे के फॉर्म में। तो एरे हमारे लिए काफ़ी लाभदायक होता है। और वेरिएबल जो होता है, वेरिएबल के लिए हम अलग-अलग यहाँ पे क्या करते हैं, नंबर स्टोर करने के लिए अलग-अलग वेरिएबल लेते हैं, तो जिससे काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तो सेम डेटा टाइप के वेरिएबल का कलेक्शन क्या होता है, एरे कहलाता है। और एरे अलग-अलग प्रकार के हो सकते हैं। एरे एक प्रकार से अगर देखें तो एरे सिंगल मतलब सिंगल या वन डायमेंशनल भी हो सकता है, और दूसरा अगर बात करें तो दूसरे जो एरे होते हैं वो टू डायमेंशनल भी हो सकता है और मल्टी डायमेंशनल भी हो सकता है। तो सिंगल डायमेंशनल देख लेते हैं। सिंगल डायमेंशनल का मतलब एक जो है सिंगल रो या सिंगल कॉलम कॉलम में चलते हैं। जैसे इस प्रकार से अगर बात करें तो सिंगल रो और सिंगल कॉलम में जो चलते हैं वो कहलाते हैं सिंगल डायमेंशनल या वन डायमेंशनल एरे। और जो मल्टीपल रो और मल्टीपल कॉलम में चलते हैं, जैसे आप देखिए यहाँ पे इस प्रकार से अगर बात करें हम तो इस प्रकार से देखिए जो है इस प्रकार के जो एरे है यानी कि दो कॉलम और तीन रो में इस प्रकार से चल रहा है तो वो क्या कहलाएंगे, मल्टी डायमेंशनल या टू डायमेंशनल यहाँ पे हम बोल सकते हैं। चलिए इसके अंतर्गत अगर देखें तो सिंगल डायमेंशनल हमको देखने मिलता है। सिंगल डायमेंशनल जैसे कि मैंने बताया सिंगल रो या सिंगल कॉलम कॉलम में जो चलते हैं वो कहलाते हैं सिंगल या वन डायमेंशनल एरे, जिसके अंतर्गत सिंटैक्स की अगर बात करें तो एग्जाम्पल के तौर पर हमको देखने मिलता है। पहला हम डेटा टाइप लेते हैं, डेटा टाइप मतलब इंट हम ले लेते हैं। फिर हम जो है एरे का नाम लेते हैं, एरे का नाम कुछ भी हो सकता है, जैसे हम ए ले लेते हैं। उसके बाद साइज़ ऑफ एरे देख सकते हैं। साइज़ ऑफ एरे का मतलब कोष्टक में हम पाँच ले सकते हैं और करली ऐसे सेमी कॉलन से इसको स्टॉप कर सकते हैं। तो एग्जांपल के तौर पर देखें तो इंट ए आर आर फाइव हमने ले लिया और सेमी कॉलन से हमने क्लोज कर दी। तो ये एग्जाम्पल हो गया किसका, सिंगल डायमेंशनल एरे का। यहाँ पे देखिए हम जो है यहाँ पे इसको इस प्रकार से भी ले सकते हैं, जैसे डेटा टाइप हमने लिए, एरे का नाम लिए और साइज ऑफ एरे लेकर डायरेक्ट वैल्यू भी प्रदान कर ली। इनिशियलाइजेशन बोलता है, बोला जाता है इसको। इनिशियलाइजेशन मतलब वैल्यू प्रदान करना। जैसे आप यहाँ एग्जांपल के तौर पर देखिए, इंट करके ए आर आर फाइव हमने लिए और पाँच वैल्यू हमने दे दी इक्वल करके करली ब्रैकेट के अंदर one two three four five और कर, जो सेमी कॉलन है उससे इसको टर्मिनेट कर दिया गया है। तो ये सिंगल डायमेंशनल एरे, इसका एग्जाम्पल भी देख लीजिए। एग्जाम्पल क्या होगा, देखिए include S T D I O dot H, ये हेडर फाइल है। जो भी प्रोग्राम में एक्सप्रेशन या लाइंस लिखी जाती है उनकी डेफिनेशन कहाँ पे होती है, आपकी जो है यहाँ पे डेफिनेशन देखने को मिलती है। इंक्लूड, इंक्लूड करके हम जो हेडर फाइल ले रहे हैं वहाँ पे, ठीक है। फिर आप देखिए एक मेन फंक्शन देखने को मिलता है, प्रोग्राम का द्वार कहलाता है। उसके बाद उसको शुरू करने के लिए ओपनिंग ब्रैकेट का जो है यहाँ पे लगाते हैं और ओपनिंग ब्रैकेट के अंतर्गत ही सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी जाती है और फिर क्लोज करने के बाद यहाँ पे क्लोजिंग ब्रैकेट के अंतर्गत इसको सारे प्रोग्राम को क्लोज कर दिया जाता है। तो इंट करके आई लिए और एक लिए नंबर, तो आई एक वेरिएबल है, ठीक है, मतलब सिंगल, और ये नम जो है एक एरे है। तो एरे हमने लिए पांच एलिमेंट और पांच एलिमेंट हमने स्टोर कर दिए one two three four five. पांचों एलिमेंट कहाँ चले गए, नम नाम के जो वेरिएबल है यानी कि एरे टाइप का है उसमें चले गए। और अब फॉर लूप चला है, फॉर लूप आपने पढ़ा होगा, अभी लूपिंग हमने पढ़ ली है पीछे। तो देखिए यहाँ पे आई जो है, आई की वैल्यू हमने क्या दे दी, अब जीरो दे दी, यानी इनिशियलाइज कर दी। और आई कब तक छोटा रहेगा, जब तक कि पाँच तक ना पहुँच जाए, और आई प्लस प्लस कर दिए। तो इस प्रकार से ये चलते रहेगा चलते रहेगा। और प्रिंट क्या करवाना है, प्रिंट करवाना है जो इसमें पांच वैल्यू ली हैं, पांच वैल्यू ली इसलिए हमने यहाँ पे पांच ली हैं। और प्रिंट करवाना है array number of module D, slash N यानी लाइन ब्रेक करके आएगा, कॉमा लगा के हमने नम करके आई प्रिंट कर दिए, नम करके आई प्रिंट कर दिए, यानी कि आई की वैल्यू अभी क्या है जीरो, जीरो यानी कि नम जीरो होगा तो क्या प्रिंट होगा, नम जीरो होगा तो पहली वैल्यू प्रिंट होगी, नम टू नम वन होगा तो टू, फिर इस प्रकार से चलते रहेगी और फाइव तक प्रिंट हो जाएगा। और बाद में करली ब्रैकेट एंड हो जाएगा। जब ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, यानी कि ये कंडीशन जब तक आ, मतलब फॉल्स है तब तक रन होगा, और जब ट्रू हो जाएगी यानी कि कंडीशन ट्रू यानी कि टर्मिनेट हो जाएगा प्रोग्राम। तो टर्मिनेट होने के बाद आप देखिए यहाँ पे देखिए पांच वैल्यू को प्रिंट कर लेगा। एरे एरे नंबर इज़ क्या आएगा वन, दूसरी बार में टू, तीसरी बार में थ्री, चौथी बार में फोर और पांचवी बार में पाँच, पाँच यहाँ पे आ जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने पाँच ही तक दी है, लूप यहाँ पे एंड हो जाएगा। तो इसको हम एग्जाम्पल के तौर पर रन भी करके देखेंगे अभी कोड ब्लॉक में। फिर देखिए एरे मेमोरी रिप्रेजेंटेशन, एरे की जो मेमोरी है वो किस प्रकार रिप्रेजेंट की जाती है वो हम देख लेते हैं। तो एरे की मेमोरी किस प्रकार रिप्रेजेंट की जाती है ये हमको देखने को मिलता है। देखिए आप देखें यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे आपको जो है क्या देखने को मिलता है, यहाँ पर एड्रेस में चार चार का फ़र्क देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि जब हम इंट लेते हैं तो इंट जो है फोर बाइट स्टोर करता है। तो देखिए यहाँ देखिए चार चार का फ़र्क दिखता है, क्योंकि सिस्टम थर्टी टू बिट होने के कारण इंटीजर जो है इंटीजर का जो साइज़ है वो चार बाइट होता है, इसलिए मेमोरी एड्रेस में चार चार का फ़र्क देखने को मिलता है। अगर एरे का जो डेटा टाइप है कैरेक्टर होता है, तो एड्रेस में आपको एक एक का फ़र्क देखने को मिलेगा। जैसे आप देखिए इंडेक्सिंग कहाँ शुरू होती है, जीरो से, फिर वन होता है, टू होता है, थ्री होता है, फोर, यानी फाइव एलिमेंट है तो कहाँ तक जाएंगे, फोर तक जाएंगे। और एलिमेंट कितने हैं देखिए यहाँ पे वन टू ये वैल्यू है, ठीक है, और इसका नाम हमने ये दे दिए, और उसका एड्रेस मेमोरी में कहाँ देखने को मिलता है, देखिए अट्ठाईस, अट्ठाईस के बाद बत्तीस देखने को मिलता है, बत्तीस के बाद छत्तीस, छत्तीस के बाद चालीस, चालीस के बाद चवालीस। क्यों? क्योंकि इंट टाइप का लिए हैं, चार चार हमने यहाँ पे गैप देकर एड्रेस यहाँ ऑटोमेटिक उनने कैलकुलेट कर लिया, वैल्यू यहाँ पे ले लिया और उसका हमने किस प्रकार डिफाइन किया उसकी इंडेक्सिंग वो आप देख सकते हैं। तो इंडेक्सिंग को हम इंडेक्स ऑफ एरो एरे बोलते हैं, वैल्यू को एलिमेंट बोला जाता है और ये मेमोरी एड्रेस होता है। उसके बाद देखिए सेकंड जो एरे होती है वो हमारी मल्टी डायमेंशनल एरे होती है। मल्टी डायमेंशनल का मतलब होता है जो एक से अधिक रो और एक से अधिक कॉलम में यहाँ पे चलती है। जैसे हमने इसको ले लिए इस प्रकार से, ये देखिए इस प्रकार से ले लिए, यानी कि मल्टी डायमेंशनल एरे एक से अधिक कॉलम एक से अधिक रो में जो चलती है उसको बोला जाता है मल्टी डायमेंशनल या टू डायमेंशनल हम बोल सकते हैं। तो यहाँ देखिए इसका जो होता है सिंटैक्स, सिंटैक्स मतलब इसका प्रारूप जो होता है डेटा टाइप होता है, डेटा टाइप मतलब इंट हम ले सकते हैं, ठीक है। फिर एरे का नाम होता है तो एरे का नाम हम कुछ भी ले सकते हैं जो कीवर्ड ना हो, ए डबल आर हमने ले लिए। फिर रो का साइज़, रो का साइज़ यानी कि पहले हमने थ्री दे दिए और फिर कॉलम का साइज़ यानी कि कॉलम का साइज़ हमने दोनों को अलग अलग जो है बड़े वाले ब्रैकेट के अंदर फोर दे दिए और सेमी कॉलम से उसको टर्मिनेट कर दिए। तो आप इस प्रकार से देख सकते हैं, देखिए रो का साइज़ हमने तीन लिए तो रो कितनी आ गई, तीन रो आ गई, देखिए तीन रो आ गई इस प्रकार से। और कॉलम का साइज़ हमने चार लिए तो चार कॉलम आ गए, एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम और ये चौथा कॉलम। तो आप यहाँ देखिए एड्रेस कैसे बनेगा। एड्रेस मतलब देखिए ये वाले कॉलम का एड्रेस भी जीरो है और ये वाली रो का भी एड्रेस जीरो है, तो यहाँ देखिए जीरो जीरो बन गया। फिर उसके बाद ये वाले कॉलम का एड्रेस वन हो गया और ये वाली रो का एड्रेस जीरो है तो जीरो वन बन गया। फिर यहाँ पे पढ़े तो टू हो गया, तो देखिए जीरो टू बन गया। यहाँ पे बढ़े तीन हो गया तो जीरो थ्री बन गया। तो चार कॉलम है तो तीन तक जाएगा। फिर दूसरी रो में चले, दूसरी रो का एड्रेस जो है वन हो गया और रो जो कॉलम है कॉलम का एड्रेस अभी भी जीरो है, तो यहाँ क्या बन जाएगा वन जीरो। उसके बाद देखिए यहाँ पे कॉलम जो है, कॉलम में अगर गए हम तो देखिए वन और वन हो गया, उसके बाद वन और टू हो गया, इस प्रकार बढ़ते गया बढ़ते गया और यहाँ जाकर देखिए हम जो है टू थ्री इस प्रकार से हो गया। टू थ्री यानी कि टू मतलब थ्री तीसरी रो हो गई और थ्री मतलब चौथा कॉलम हो गया। तो हमारा जो लिया गया था तीन और चार वो हमारे यहाँ पे प्रूफ हो गया किस प्रकार से ये इंडेक्सिंग होगी किसकी, मल्टी डायमेंशनल की, और इसमें हम जो है काम कैसे करेंगे वो भी हम देखेंगे। तो देखिए इस प्रकार से भी हम यहाँ जो है इसको रख सकते हैं। देखिए इंट ए आर थ्री और फोर, और यहाँ देखिए हमने जो है कितने लिए हैं थ्री और फोर, मतलब इनका इंटू कर दीजिए, टोटल कितना आएगा बारह, तो बारह वैल्यू यहाँ पे स्टोर होगी। जैसे हम यहाँ देखिए आपको देखिए एक दो तीन चार और चार चार तीन बारह यहाँ देखने को मिलेंगे, यानी चार बारह वैल्यू आपको स्टोर होती हुई नजर आएगी। इस प्रकार से भी हम ले सकते हैं। कैसे देखिए इंट ए आर थ्री और फोर हमने लिए, तो करली ब्रैकेट के अंदर हमने देखिए एक करली ब्रैकेट छोटा वाला हमने ले लिए वन टू थ्री फोर, और फिर कॉमा लगा दूसरा करली ब्रैकेट में फाइव सिक्स सेवन एट, फिर करली ब्रैकेट के अंदर नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व, और बड़े वाले करली ब्रैकेट के अंदर इसको कर दिए और सेमी कॉलन से इसको क्लोज कर दिए। तो या तो ऊपर वाला ले सकते हैं या तो नीचे वाला, इस प्रकार से हम दोनों को यहाँ पे मेंटेन कर सकते हैं। चलिए इसका एग्जाम्पल मैं बता देता हूँ, एग्जाम्पल कैसे देख सकते हैं आप। देखिए include S T D I O dot H एक हेडर फाइल है जिसमें सारे एलिमेंट की डेफिनेशन लिखी हुई है। वॉइड मेन एक फंक्शन है, प्रोग्राम का द्वार है, करली ब्रैकेट के अंदर हम उसकी शुरुआत करते हैं प्रोग्राम की। तो हमने देखिए जो अभी लिए थे वही हमने यहाँ पे ले ली है। क्या देखिए int A R A R R और थ्री और फोर, यानी थ्री रो ले लिए और फोर कॉलम ले लिए, इक्वल लगा के करली ब्रैकेट बड़े वाले, ये इसके अंदर हमने छोटे करली ब्रैकेट के अंदर तीन के ब्लॉक में ले लिए, यानी तीन रो है तो एक रो में हमने वन टू थ्री फोर ले लिए, दूसरे में एट तक ले लिए, तीसरे में हमने ट्वेल्व तक ले लिए। उसके बाद हमने इंट आई जे करे, आई और जे जो है एक इंटीजर टाइप के वेरिएबल है। फिर हमने फॉर लूप चलाया, फॉर लूप में हमने आई को दे दिए जीरो, यानी जीरो से मतलब जो है इंडेक्सिंग कर दिए। फिर आई कब तक छोटा है, जब तक कि तीन तक ना पहुंच जाए, और आई के आई में जो है प्रत्येक बार एक एक प्लस होना चाहिए। फिर फॉर लूप के अंदर एक और फॉर लूप चलाए जिसे बोला जाता है नेस्टेड, इसको क्या बोला जाता है, नेस्टेड फॉर लूप बोला जाता है। तो आप जे को लीजिए, जे ले लिए जीरो, और जे कब तक छोटा रहेगा, जब तक कि फोर तक ना पहुंच जाए, यानी कॉलम ली है, ठीक है। उसके बाद जे को क्या कर दिए, एक एक प्लस कर दिए। फिर आप देखिए print F module D module D दो बार करें हमने, क्यों, क्योंकि दो हम ले रहे हैं यहाँ पे, आई और जे ले रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए हम जो है स्लैश एन करके लाइन ब्रेक करा रहे हैं मॉड्यूल डी के साथ में, और फिर आई और जे यहाँ पे प्रिंट करना है। साथ में हमको क्या प्रिंट करना है, साथ में हमको प्रिंट भी करना है कि ए आर जो है, ए आर मतलब यहाँ देखिए एक रो है और एक कॉलम है, दोनों को यहाँ पे प्रिंट करना है आई और जे, और बाद में उसका आउटपुट आपको इस प्रकार देखने को मिलेगा। चलिए कोड ब्लॉक में इसको रन करके देखेंगे हम। कोड ब्लॉक जो हमारी एक आईडी है, आई डी ई हम बोल सकते हैं कोड ब्लॉक। तो कोड ब्लॉक में आप चलें, पहली चीज़ अगर बात करें तो हम सिंगल डायमेंशनल एरे के बारे में बात करेंगे। सिंगल डायमेंशनल एरे हमारी जो है यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा। इसको हम क्या करते हैं यहाँ पे जो है देखिए आप देख सकते हैं सिंगल डायमेंशनल एरे हमारी देख सकते हैं। देखिए आई हमने जो पहला प्रोग्राम देखे थे फाइव एलिमेंट वाला, इसको हम क्या करेंगे कोड ब्लॉक में बिल्ड में जाएंगे, बिल्ड में जाकर हम क्या करेंगे बिल्ड करेंगे, यानी कंपाइल हो जाएगा। कंपाइल होने के बाद बिल्ड में जाने के बाद फिर से हम इसको रन करेंगे। रन करोगे तो देखिए आपके सामने array number is one two three four five इस प्रकार आ गया। क्यों? क्योंकि आप देख सकते हैं एरे नंबर हमने ये तो लिए थे, बाद में हमने जो एरे की वैल्यू प्रिंट करा है और स्लैश एन मतलब लाइन ब्रेक करवा के लेके आए हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे क्लियर हो गई होगी। दूसरा जो प्रोग्राम हमारा उसको भी हम रन करके देख लेते हैं कोड ब्लॉक में, ताकि आपको अच्छे से क्लियरिटी हो जाए। इसको भी हमने क्या करें यहाँ पे कोड ब्लॉक में लिखा है, और ये आप क्या करोगे बिल्ड करोगे, और बिल्ड करने के पश्चात आप रन करोगे। तो रन करोगे देखिए one two three four five twelve तक आपको कंप्लीट रूप से ये एरे देखने को मिलती है और ये मल्टी डायमेंशनल एरे कहलाती है। तो आई होप सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी एरे से संबंधित। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उसका डाउट जो है नेक्स्ट जो क्लास आएगी उसमें ज़रूर क्लियर करूँगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।
Unacademy लेकर आया आपके लिए बहुत ही आकर्षक और Free Plan MPPSC और व्यापम संबंधित। यदि आप MPPSC और व्यापम संबंधित एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Free Plan आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। पाँच सौ ज़्यादा Free Live classes यहाँ पे और एवरी वीक दी, ये दी जा रही है। डाउट क्लियरिंग सेशन भी इसमें सम्मिलित है। वीकली Free Mock Tests यहाँ पे चल रहे हैं, Free Live Quiz यहाँ पे चल रही है, बीस से ज़्यादा क्वेश्चन कवर कराए जाते हैं हर सब्जेक्ट को मिला करके, ठीक है। और यहाँ पे टी ट्वेंटी फ्री सीरीज यहाँ पे चल रही है, बीस मिनट में बीस क्वेश्चन होते हैं, आपको इनका आंसर देने होते हैं। और ये आठ बजे चलती है सीरीज डेली, आठ बजे शाम को आठ बजे और साढ़े आठ बजे इसका पेपर एनालिसिस कराया जाता है टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। इसके लिए आपको करना क्या है, इस फायदे को उठाने के लिए Unacademy ऐप डाउनलोड कीजिए और यहाँ पे MPPSC से संबंधित ये गोल चूज कीजिए MPPSC और व्यापम में, और SARKAR10 प्रोमो कोड यूज़ कीजिए, SARKAR10। याद रहे SARKAR10 प्रोमो कोड यूज़ करने के बाद ही आप फ्री जो, जो Free Plan है उसको अनलॉक कर पाएंगे। तो SARKAR10 प्रोमो कोड जरूर यूज़ कीजिए, इसके बाद आप इस Free Plan को एक्टिवेट कर पाएंगे। और यदि आप ऑलराउंड प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप Unacademy के प्लस बैचेस ले सकते हैं। यहाँ पे यदि आप प्रीलिम्स, प्रीलिम्स आपका लक्ष्य है अभी क्लियर करने का, तो आप चार जून से यहाँ पे जो बैच शुरू हो रहा है उसमें एनरोल हो सकते हैं। अभी ज्वाइन कीजिए अल्टीमेट सिक्सटी डेज क्रैश कोर्स को, क्योंकि यहाँ पे दिन का टाइम पे यानी ड्यूरिंग द डे यहाँ पे रिवाइज कराई जा रही थ्योरी और प्रैक्टिस कराया जा रहा है एमसीक्यू इवनिंग, इवनिंग वाली शिफ्ट में। बीस से ज़्यादा मॉक टेस्ट ऑलरेडी यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं। इसके अलावा यदि आप रिवीजन करना चाहते हैं अपनी गति से तो अभी ज्वाइन कीजिए रिकॉर्डेड कंप्लीट revision बैच को। कंप्लीट प्रीलिम्स revision यहाँ पे दो सौ सत्तर से ज़्यादा क्लासेस दी जा चुकी है प्रीलिम्स के अंतर्गत, और clear your doubts in every live two hours daily classes में। इसके अंतर्गत आप यदि रिवीजन कर रहे हैं ऑलरेडी तो यहाँ पे संकल्प MPPSC प्रीलिम्स दो हज़ार बीस का एक बैच चल रहा है, एनरोल कीजिए। इसमें Live doubt clearing सेशन यहाँ पे चल रहे हैं और अपनी तैयारी और मजबूत कीजिए। वीकली बारह सेशन यहाँ पे कराए जा रहे हैं सब्जेक्ट, सब्जेक्ट वाइज। क्या आप MPPSC की तैयारी शुरू से करना चाहते हैं, एकदम शुरू से, तो अभी ज्वाइन कीजिए दस मंथ का फाउंडेशन बैच। प्रीलिम्स कोर्स यहाँ पे कंप्लीट कराया जाएगा मार्च तक, और यहाँ पे आपको मौका मिलेगा टॉप एजुकेटर्स लर्न करने का, ठीक है। जो मेगा बैच का स्टार्टिंग सून है, यहाँ पे पाँच जनवरी से ये शुरू होने वाला है। और यदि आपका दो हज़ार उन्नीस का प्रीलिम्स निकल गया है तो आप स्वप्न पूर्ति बैच को ले सकते हैं और अपने सपने को साकार करें Unacademy स्वप्न पूर्ति कोर्स के साथ। कंप्लीट कराया जाएगा यहाँ पे पैंतीस दिनों में आंसर राइटिंग प्रैक्टिस का सेशन, और हिंदी माध्यम के लिए ये बहुत ही विशेष है। ये टॉप एजुकेटर्स यहाँ पे दिए गए हैं, आप इन, इनके सानिध्य में आप पढ़ सकते हैं। ये टॉप एजुकेटर्स यहाँ पे दिए गए हैं, आप इनसे पढ़ेंगे। और यहाँ पे आपको करना क्या होगा, प्लस कोर्स लेने के लिए Unacademy का ऐप डाउनलोड करना होगा और MPPSC व्यापम संबंधित गोल चूज करके प्लस कोर्सेज में जाना है आपको। प्लस कोर्सेज के बाद यहाँ पे गेट सब्सक्रिप्शन में जाइए। इस वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन के प्लान्स वगैरह दिखने लगेंगे और या आप यहाँ पे अपने अनुसार प्लान चूज कर सकते हैं। और याद रखिए SARKAR10 प्रोमो कोड आप यूज़ कीजिए यहाँ पे, इससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल सकता है। Download Unacademy app now to crack MPPSC and Vyapam exam. Let's crack it.